आपका मेरी चैनल में श्वागत है। आईए जाने पाप मोचनी एकाइदसी कब है। इस एकाइदसी का सुप महूरत एवन पूजाविधी क्या है और पाप मोचनी एकाइदसी का हमारे जीवन में क्या महत्व है। आईए जाने इस वीडियो में इसका मैं विवर्ण करूंगी सनातन धर में एकादसी का अत्यनत महत्तपूर इस्थान है इस दिन भगवान विश्णू की पूजा उपाशना की जाती है 24 एकादसियों में ये अंतिम एकादसी मानी जाती है और मानेता है कि इस दिन का प्रत करने से मनुस्य अपने संपूर पापों से मुक्ति पा जाता है और साथ ही साथ सुख सम्रद्धी भी प्राप्त करता है मनुवांचित फल की प्राप्ती करता है आईए जाने पाप मोचनी एकादसी का सुब महूरत अयंतिथी क्या है सनिवार 18 मार्च 2023 को है तिथी का प्रारंब एकादसी तिथी का प्रारंब 17 मार्च 2023 को दो बहर को दो बच की छे मिनट से सुरू है एकादसी तिथी का समाप्त 18 मार्च 2023 को सुबह 11 बच के 13 मिनट तक रहेगा ब्रत का पारण का समय 19 मार्च सुबह 6 बच के 25 मिनट से 8 बच के 7 मिनट तक रहेगा पाप मोचिनी एकादसी का क्या महत्व है आईई जाने पुराण के अनुसार एकादसी को भगवान विश्णु का ही स्वरूप माना गया है माना जाता है इस दिन ब्रत रखने से सांसारे सुखों को भूगने के साथ साथ मृत्त के बाद पैकुंट धाम की प्राप्ती होती है साथी संसार में उसको सारे सुक वैभव की प्राप्ति होती है पाप मोचनी एकादसी के दिन ब्रत रखने से ब्रम हत्या, चोरी, सुरा पान जैसे पापों से मुक्ति मिल जाती है आएए जाने एकादसी का पूजन किस प्रकार करें जिससे पूजन का भगवान विश्णू के ब्रत का पूण फल प्राप्त हो एकादसी के दिन ब्रम महूरत में उठकर सभी कारियों से निवरत होने के बाद इस्नान कर ले इस्नान करने के बाद भगवान विश्णू को सामने संकल्प ले इसके बाद पूजन आरंब करे पूजन में जल, फूल, माला, चंदन, अक्छत चड़ाएं इसके बाद तुलसी दल, केला और मिश्ठान का भूग लगाएं घी का दीपक धूब चला लें फिर कथा कहें और सुनाएं कथा कहने के बाद घी की दीपक से या कपूर से भगवान विश्ठान का आरती करें आरती करने के बाद दिन भर भगवान विश्ठान का मन ही मन मंतरों का जाब करते रहें द्वादसी के दिन पुनह पूजा करें पूजा करने के बाद सामर्थुन नुसार आप ब्राम्भुरों को दान दें दान देने के बाद आप इस ब्रत को खोल सकते हैं